अधिक मृत्यू सिर्फ सराब पीने के कारण इसलिए जरा सराब पीने वाले अधूसरों को सराब पीने के लिए प्रेजित करने वालों से भी मैं कहूंगा कुछ तो सोचो जाना तो सब को है रहना तो किसी को नहीं है आज नकल तो जाएगा लेकिन क्यूं लोगों के जीवन को बर्बाद कर रहे हो यहां रहेगा काम करेगा और जो उसका उसकी जो अंतरात्मा है उसके मुताबिक को काम करेगा यह दारू पिला करके लोगों को बर्बाद करना आप कुछ अमीर उम्राओं लोग है चंद कुछ पढ़े लिखे लोग अमीर लोग जिनको इस बारे में कोई चिंता नहीं है माल लिजे चंद लोग होंगे जिनको कोई चिंता नहीं है उनको कोई भी बिमारी होगी तो अपना यहां इलाज कराएंगे दिल्ली में कराएंगे मुंबई में कराएंगे इंगलैंड में कराएंगे अमेरिका में कराएंगे इतने अमीर हैं लेकिन जरा गरीब लोगों का स सोचना चाहिए और चंद लोग जो हम लोगों के यह नसा मुक्ति और सराब बंदी के इस अभियान के बहुत खिलाप हैं कुछ लोग जान लीजे मेरे खिलाप हो गया है पर्मानेंट हमको कोई चिंता नहीं है जब तक हम हैं इस प्रस्म पर कोई समझाता हम करने वाले नहीं है यह तो बिल्कुल होगा और जंद आग्रिती का अभियान अब यह बिल्कुल करने के बारे में हम लोगों ने चर्चा की है आज हम बता देना चाहते हैं आप सब लोगों को कि कि अब हम लोग दो बार 21 जनवरी को कर चुके 2017 में नसा मुक्ति के लिए सराब बंदी के लिए 2018 में बाल विबा और दहेद प्रता के खिलाफ अब हमने कहा है इन्नों को और आज मैं बता देना चाहता हूँ कि फिर 2020 के 21 जनवरी को माना और स्रिंखला हम लोग बनाएंगे और उसमें दो के लिए हम लोग पहले कर चुके हैं इसलिए फिर से करेंगे सराब बंदी के पक्ष में और जन जागरती है और उसका परिचायक हो गया होगा हूँ और फिर समास सुधार के लिए दहेद प्रता और बाल विबा के खिलाफ और उसके साथ साथ जो परियावरन पर संकट उत्पन हुआ है जलवायू परिवर्तन जो हो रहा है और इससे लोगों की रख्षा के लिए जो हम लोगों ने जल जीवन हरियाली अभियान का निरने लिया और उसके साथ साथ जल जीवन हरियाली अभियान के लिए भी यानि तीनों बातों के लिए नसा मुक्ति समाथ सुधार बालविवाद धहट पर्था के खिलाफ और तीसरा जल जीवन हरियाली अभियान के पक्ष में इन तीनों चीज का जवरदस्त अभियान पूरे विहार में चलेगा और 21 जनवरी को फिर पूरे विहार में मान और स्र समाथ सुधार के लिए और जो गलतियां है उसको दूर करने के लिए और जो कुछ भी है जल के संरक्षन के लिए हरियाली को बढ़ाने के लिए इन सब चीजों के लिए मिलकर काम करेंगे तो भाई यहां जीविका की दीदिया है हम सब से कहेंगे एक एक चीज के लिए मिलक करके अब एक करोड़ परिवार से भी जादा परिवार जुड़ चुका है जीवी का समूं से और हमारा लक्ष जो है दस लाख स्वैंग सहाथ होता सब्छना का जीवी का समूं का आठ लाग समूं के साथ क्टूमिक ह मैं चुड़े लगा तो अससी भी जादे जुड़ेंगे वो परिवार के लोग महिलाएं जुड़ेंगी तो उनमें भी जागरती आएगी और वो भी अन्य प्रकास से अपने परिवार को चला पाएंगे तो इसलिए ये सब काम करना चाहिए और हम सब लोगों को एक एक काम इसके लिए पूरे परिस्त्रम के साथ और जो कुछ भी हुआ है भाई इसके लिए अभियान चलाया है हमने तो उसकी समिक्षा की और हमारे डीजीपी साहब ने जो कारवाई हुए उसकी चर्चा कर दी है कान हैवान हो जाता है कुछ कहने की जरूरती इतने कहिए आप गांधी जी ने क्या कहा बापु ने